Hi everyone, welcome back to womencircle. आज मैं बात करने वाली हूँ कि ओवरी में जो cyst हो जाती है उसको कैसे ठीक करें। कुछ घरेलू उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ जो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं। अगर आप इसका यूज़ करती हैं, जिस तरह से मैं बताऊंगी, जितने दिन तक मैं बताऊंगी उतने दिन तक अगर आप इसका इस्तेमाल करती हैं तो आपकी cyst ज़रूर ठीक हो जाएगी। ओवरी में cyst कई कारणों की वजह से हो सकती है, जैसे कि अगर आपकी वेजाइना में कोई इन्फेक्शन हो गया है और वो इन्फेक्शन धीरे धीरे आपके यूट्रस तक पहुंच गया, यूट्रस से आ, होते होते वो फैलोपियन ट्यूब तक पहुंच गया और वहां से वो ओवरी तक पहुंच गया, तो कई बार ओवरी में इस वजह से इन्फेक्शन हो जाता है। कई बार जो एग होते हैं आ, वो सही से एग रैप्चर नहीं हो पाता है और रैप्चर ना हो हो पाने के कारण वो अंदर ही जो लिक्विड बाहर निकलना चाहिए वो लिक्विड अंदर ही एक गांठ का रूप ले लेता है। तो कई बार इस वजह से आ, ओवरी में गांठ यानी कि cyst हो जाती है। और कई बार एग रिलीज़ होता है, एग रप्चर भी हो जाता है, लेकिन वो जब लिक्विड बाहर आता है तो कई बार बहुत ज़्यादा मात्रा में वो इकट्ठा हो जाने के कारण और वो लिक्विड जो है एक गांठ का रूप ले लेता है और वो एक cyst का रूप ले लेता है। और कई बार आपका हार्मोन बैलेंस नहीं होता है, आपके खान पान की वजह से हो सकता है या आपको कोई ऐसी बीमारी हो, हार्मोनल आपको कोई बीमारी हो जिस वजह से आपका हार्मोन बैलेंस ना रहता हो, तो इस वजह से भी आपको ओवरियन सिस्ट हो सकती है। अब मैं कुछ घरेलू उपाय आज आपको बताने जा रही हूँ। इस पर एक लोगों ने कमेंट्स करके भी पूछा है कि मैम ओवरियन सिस्ट के लिए कौन सा घरेलू उपाय करें जिससे वो cyst आसानी से अपने आप सही हो जाए बिना कोई दवा लिए या ट्रीटमेंट कराए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि डॉक्टर से ट्रीटमेंट कराने के बाद फिर से वो गांठ फिर से उभर आती है। कई बार लोग सर्जरी तक करा लेते हैं और उसके बाद भी वो डॉक्टर भी ये चीज़ बता देते हैं कि कोई ज़रूरी नहीं है कि ये ऑपरेशन किया जा रहा है तो आपको दोबारा से गांठ नहीं होगी या दोबारा से cyst नहीं होगी। तो इस वजह से आपको अपने खान पान में पहली बात तो चेंज करना चाहिए ताकि ये cyst आपको दोबारा से ना हो। तो ये जो मैं उपाय बताने जा रही हूँ इसका यूज़ करने के साथ साथ आपको कुछ परहेज़ करना होगा, तभी इस घरेलू नुस्खे का असर होगा। तो जब आप इस घरेलू नुस्खे को ट्राई करें तो उस टाइम पे जितने दिन भी इस नुस्खे को आप ट्राई करेंगी आ, लेंगी उतने दिन आपको बहुत ज़्यादा तला भुना हुआ चीज़ नहीं खाना है। बाहर का जो पैक्ड फूड होता है उतने दिन आपको नहीं खाना है और बहुत ही ज़्यादा ऑयली फूड नहीं खाना है। और इसके साथ ही साथ आपको आ, हरी पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा से ज़्यादा लेनी है और फ्रूट्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेने हैं, ड्राई फ्रूट आपको लेने हैं। ये सभी चीज़ें आपको अपनी डाइट में शामिल करनी है। उसके साथ ही साथ आपको मेरा बताया हुआ घरेलू नुस्खा ट्राई करना है, क्योंकि जब ये cyst हो जाती है, अगर आप अनमैरिड हैं तो आपको पीरियड में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, वो अनमैरिड हो या मैरिड हो। अगर cyst है तो आपका पीरियड टाइम टू टाइम नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाएगा या पीरियड जब भी होगा बहुत ज़्यादा पेनफुल होगा। और अगर आप मैरिड हैं तो आप अगर कंसीव करने की कोशिश कर रही हैं, काफ़ी लंबे समय से ट्राई कर रही हैं, तो आप जल्दी कंसीव नहीं कर पाएंगी। ये सारी दिक्कतें अगर आपको ओवरियन सिस्ट है तो आपको हो सकती हैं। इसमें मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने सभी जानकारी दी है कि ओवरियन सिस्ट अगर है तो उसके क्या कारण होते हैं, क्या लक्षण होते हैं, क्या उपाय कर सकते हैं, ये सभी मैंने उस वीडियो में भी बताया है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही अच्छा उपाय बता रही हूँ। तो ये घरेलू नुस्खा ये है कि आपको गिलोय का जूस लेना है। गिलोय का जूस बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। वो बहुत सारे स्वास्थ्य, जो भी आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं, बहुत ज़्यादा समस्याओं में गिलोय एक रामबाण उपाय होता है। तो उसी तरह से ओवरियन सिस्ट के लिए भी गिलोय का जूस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब आपको लेना किस तरह से है, तो आपको सुबह नाश्ते के बाद लेना है, खाली पेट नहीं लेना है। सुबह नाश्ते के बाद आपको एक गिलास पानी में दो चम्मच गिलोय का जूस मिलाना है और उसको पी लेना है। और पानी आपको गुनगुना ही लेना है। एक गिलास गुनगुने पानी में दो चम्मच गिलोय का जूस आपको लेकर पी लेना है नाश्ते के बाद। और इसी तरह से आपको रात में खाने के बाद भी एक गिलास पानी में दो चम्मच गिलोय का जूस डाल के और गुनगुने पानी में डाल के पी लेना है। लेकिन इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि चाहे आप सुबह नाश्ते के बाद लें या रात में खाने के बाद लें, दोनों टाइम में आपको कम से कम आधे घंटे का गैप ज़रूर रखना है। जैसे कि आपने नाश्ता किया या खाना खाया तो उसके बाद आधे घंटा आपको वेट करना है और उस आधे घंटे वेट करने के बाद आपको ये गिलोय का जूस ले लेना है। इस गिलोय का जूस का सेवन अगर आप एक महीने तक लगातार करती हैं तो आपकी ओवरियन सिस्ट जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अगर cyst थोड़ी बड़ी है तो आपको जैसे कि एक महीने बाद आपने चेक करवाया फिर भी वो cyst पूरी तरह से सही नहीं हुई है, तो आप इस गिलोय को जूस का सेवन जो है एक महीने के बाद भी कंटिन्यू कर सकती हैं जब तक कि cyst पूरी तरह से सही ना हो जाए। और आप ये गिलोय के जूस का सेवन पीरियड अगर आपका आ रहा है तो उस दौरान भी आप इसका सेवन कर सकती हैं, कोई नुकसान नहीं करेगा। तो इस गिलोय के जूस का सेवन आप ज़रूर करें, फ़ायदा आपको ज़रूर होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।